रात के साढ़े ग्यारह बज रहे थे, मैं वॉक करके आ गई थी। रात की वॉक अभी मैं कंटिन्यू कर रही हूँ, दिन की वॉक अभी छोड़ रखी है। तो यहाँ मसूर की दाल, ये घर वाली दाल है तो इसे थोड़ा सा चुनना पड़ता है। फिर इधर मैं मिल रही हूँ आपको सुबह, और सुबह के समय मेरी हालत एकदम अजीब सी हो रखी है, क्योंकि आजकल सुबह की वॉक बंद कर रखी है, क्योंकि मैं वॉक तो सुबह करती नहीं हूँ, जॉगिंग ही करती हूँ, तो उसमें फिर नहीं दौड़ना हो पा रहा है मेरा, क्योंकि थोड़ी गर्दन में अभी भी बहुत ज़्यादा दर्द है। तो मैंने सोचा चलो वॉक तो हो जाएगी रात की, दिन में नहीं जाने का मन कर रहा है आजकल। तो अभी मैंने चार पाँच दिन की छुट्टी ले रखी है सुबह की वॉक से। तो यहाँ मसूर की दाल ही चढ़ा रही थी, तो नमक और हल्दी डाल दिया था, आराम से पकती रहेगी। और फिर इसके बाद जाऊँगी ब्रश वगैरह करने, और फिर बच्चों को भी उठाना था। तो आजकल आराम से सो के उठ रही हूँ, नींद ही अच्छी कंप्लीट हो जा रही है, थोड़ा ज़्यादा ही सो ले रही हूँ, अच्छा लग रहा है, बहुत ही फ्रेश महसूस होता है। अगर अच्छी पूरी नींद कंप्लीट हो जाए, कई बार मेरी नहीं हो पाती है। और इधर बच्चों ने बोला मुझे पास्ता खाना है, एकदम सिंपल वाला मम्मा बनाना, बिना सब्जियां डाले हुए। तो मैंने सोचा बिना सब्जियां डाले हुए तो कैसा ही लगेगा, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। वैसे बिना सब्जी डाले हुए बन जाता है। तो बस यहीं पास्ता उबाल रही थी, इधर माइक्रोनी पास्ता कई नाम से, मैं तो पास्ता ही बोलती हूँ। तो बस यहाँ पर इस तरह अलग अलग शेप के आते हैं बस ये, और कोई फ़र्क नहीं होता है। तो बस वही डाल रही थी, उबलने के लिए छोड़ दूँगी आराम से, दस मिनट में रेडी हो जाएगा एकदम मीडियम फ्लेम पर। और इसके साथ ही बेटिया को भी तैयार करना था स्कूल के लिए, और हल, हल्का सा तेल डाला है, हल्का सा नमक डाला है, इसे उबलने के लिए छोड़ देंगे। और इसके बाद जाऊंगी बिटिया को तैयार करने के लिए। तो बेटी को तैयार करके इधर आ गई थी, और इधर पास्ता देखा एकदम उबल के बढ़िया से तैयार हो गया है। तो इसे छान लेंगे, और जितना भी स्टार्च होता है ना सारा का सारा निकल जाता है, चिपचिपापन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। आप चाहो तो एकदम ठंडे पानी से मैंने धो करके रख दिया है। इसे इसके अलावा एक चम्मच तेल डाल करके इसे मिला के रख सकते हैं।
गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, जय श्री महाकाल जी। आज है, आज कौन सा दिन है? आज थर्सडे है, कल फ्राइडे है, कल महाशिवरात्रि है। तो बेटिया को सुबह उठा दिया था, तो अभी इसकी चल रही है पढ़ाई, क्योंकि आज मैथ का एग्ज़ाम है तो पहले उठा दिया था। इसको कुछ कुछ मिस्टेक कर रही है बहुत ही, मतलब जो पिछला पढ़ाया है ना वो टेबल ही भूल जा रही है, तो उसी से मिस्टेक कर रही है मल्टीप्लिकेशन में। तो वही अभी इसका कंप्लीट करवा रही थी कि भाई एक बार पढ़ लो ताकि एग्ज़ाम में दिक्कत ना हो। तो बहुत रोते गाते उठी थी, इतने खुशी खुशी नहीं उठी थी, बट अभी काफ़ी हैप्पी है याद करके। और बस इनको पढ़ा लेते हैं और फिर बनाते हैं फटाफट से नाश्ता।
तो सबसे पहले मैं अपनी चाय बनाऊंगी, यानी मेरी Weight Loss Drink. तो यहाँ पर पानी रख लिया है पतीले में, इसके बाद मैंने डाल दिया इसमें हल्दी तो कच्ची हल्दी यूज़ करी है, जो गांठ वाली मिलती है ना हल्दी अभी, वो मैं रख लेती हूँ हमेशा ही ठंडियों में, मेरी आराम से चल जाती है आधा किलो दो तीन महीना। थोड़ा थोड़ा करके थोड़ी सब्जियों में यूज़ होता है, बाकी इस तरह की ड्रिंक बनाने में ही यूज़ होता है तो वो डाल दिया है। आपको छोटा सा ही इस्तेमाल करना है मतलब आपकी जो उंगली होती है ना तो उंगली का एक हिस्सा यूज़ करना है, उतना ही अदरक, उतना ही आ, हल्दी यूज़ करना है। तो वही सबको अच्छे से किस करके डाल दिया है इसमें और बिल्कुल अच्छे से उबाल लेंगे दस मिनट तक। इसके बाद छान करके पीजिए गरम गरम, तो बहुत ही अच्छा इसका बेनिफिट मिलता है और पेट में एसिडिटी वगैरह भी नहीं रहती है, शरीर भी हल्का होता है और बेली फैट के लिए तो बहुत ही बढ़िया इफ़ेक्टिव है ये ड्रिंक। तो आप ज़रूर बना करके पिएँ, बहुत ही अच्छा है। इसके पहले भी इसकी रेसिपी शेयर करी है।
तो ये मेरे सुबह सुबह की चाय रेडी है, बड़ी हेल्दी चाय है, ज़रूर बना के पिए जो भी वेट लॉस करना चाह रहे हैं, जिनके भी पेट में कब्ज रहता है, पेट क्लीन नहीं होता है, सुबह सुबह ब्लोटिंग रहती है या फिर फुलावट है पेट में, तो ये वाली रेमेडी ज़रूर अपनाएं, बहुत ही बढ़िया है, इससे बहुत मज़ा आ जाएगा। आप कंटिन्यू उसे चार से पाँच दिन पिए। अलग अलग टाइप की जो मैंने ड्रिंक बना बता रखी है, जैसे सुबह सुबह ये पी ले, रात को सोने के पहले ये पी सकते हैं, और उसके अलावा ज़ीरे और अजवाइन का पानी पी ले, सौंफ सौंफ डाल करके, ये तीन चीज़ का कॉम्बिनेशन बना करके सुबह लें तो पेट हम आपका हमेशा बहुत हेल्दी रहेगा, बहुत ही गट्स हेल्थ भी बहुत अच्छा करता है ये। तो आप इसे ज़रूर बना के पिए और पेट खुश है ना तो पूरा बॉडी खुश रहेगा आपका, स्किन भी बहुत अच्छी रहेगी। ये जो देख रहे होंगे ये मच्छर का काटा हुआ है, तो आज से मैं नेट लगा के सो रही हूँ, मच्छरों ने बड़े परेशान कर रखा है। तो फ़िलहाल तो मैं इसे इंजॉय करती हूँ और साथ में बच्चों का ब्रेकफास्ट बना लेते हैं। पास्ता आज उनको खाना था तो बना लेती हूँ और बेटी को स्कूल जाने का टाइम हो रहा तो फटाफट से ये काम कर लेते हैं।
हेलो गाइस, और और टीवी देखते चलो देखते टीवी।
हेलो गाइस, हम्म
चलो टीवी देखते हैं।
हम्म।
हाँ।
तो इधर ईशू भी सो करके उठ गया था और इसकी दवाई का टाइम हो गया था तो इसे थोड़ी थोड़ी सर्दी जुकाम हो रखी है। एक्चुअली इसको अचानक से कफ बनने लगता है और इसे बस थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम होने लगती है। तो प्रॉब्लम होने के पहले ही मैं इसे दवाई देना स्टार्ट कर देती हूँ, क्योंकि इसकी प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है ना कि एंटीबायोटिक देना पड़ता है मैं उससे बचने के लिए। फिर इसे टाइम से इसकी सर्दी जुकाम जैसे स्टार्ट होती है तभी मैं दे देती हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास दो दवाइयाँ हैं, इसकी एक नॉर्मल इनहेलर है और एक इमरजेंसी वाला है। इमरजेंसी का इसको जब ब्रीथिंग की प्रॉब्लम होने लगती है तब देती हूँ और बड़े भी खुशी खुशी से ये बेचारा ले लेता है। फिर इसके बाद आ गई थी किचन में, तो कढ़ाई चढ़ा दी है इधर और हल्का सा तेल डाल दिया है और इसमें जाएगा बटर। तो थोड़ा सा बटरी फ्लेवर का बनाऊंगी, बड़ा अच्छा सा लगता है। और बच्चों ने सब्ज़ी मना कर रखा है, फिर भी मैं कुछ ना कुछ तो डालूंगी ही। तो इसमें प्याज डाल दिया है और लहसुन कट करके डाल दी है इसमें, बारीक बारीक कट कर दी थी, इनको बिल्कुल पता भी नहीं चलता है। और प्याज वगैरह अच्छे से थोड़ी सी पका लेते हैं, ज़्यादा नहीं पकाना रहता, थोड़ा क्रंची क्रंची रहे प्याज, बट बच्चों के मामले में थोड़ा मैं ज़्यादा ही पका लेती हूँ। नहीं तो अगर मुझे खुद को खाना हो तो बस मैं सब्जियों को सौते करती हूँ, ज़्यादा पकाने का नहीं रहता है, तभी मज़ा आता है ये सब चीज़ें खाने का। पर इसके बाद डाल दिया था मैंने पत्ता गोभी, वाइट वाइट चीज़ें यूज़ करिए ताकि इनको कलर बिल्कुल समझ में ना आए। वो भी बारीक बारीक सा कट कर दिया। इसके बाद डाल दिया था टमाटर, तो टमाटर गलने के बाद समझ में नहीं आता है। इसके बाद जो पास्ता उबाल के रखा था वो डाल दिया है। साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी मैगी मसाला। तो ये बड़ा टेस्टी सा मैगी सा फ्लेवर देता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैगी में अपना खुद का नमक होता है, इसके अलावा भी मैं हल्का सा नमक डालूँगी। अगर इसमें तो और भी बहुत सारी चीज़ें मैं डाल सकती हूँ सब्जियों के अलावा, कई सारे सॉसेस आते हैं वो चीज़ वगैरह, बट मुझे सिंपल सा ही बनाना था। बच्चे ये बड़े अच्छे से खा लेते हैं और ईशू के टिफ़िन के लिए भी हो जाएगा, वो स्कूल जाएगा ना तो फिर उसे भी दूँगी। और तबीयत ख़राब होने की वजह ये कि मौसम ऐसा अचानक से चेंज हो गया है ना, बिल्कुल एकदम गर्मी से ठंड आ गई ना, इस वजह से थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ तो बच्चों की तबीयत ख़राब हो ही जाती है। और अगर बच्चा वीक है तो जल्दी ही हो जाती है। तो उसी कढ़ाई पे, उसी कढ़ाई में मैं सब्ज़ी भी बनाऊंगी। तो आज बथुआ और आलू की सब्ज़ी बनानी थी मुझे, और मैं ज़्यादा अभी ना ऐसी कुछ भी चीज़ें नहीं बना रही हूँ आजकल, सिंपल ही खाना बन रहा है मेरे घर में, क्योंकि बच्चों को थोड़ी प्रॉब्लम ना हो, एग्ज़ाम भी चल रहे हैं और बेटा स्कूल जाना अभी नया नया स्टार्ट किया है, तो बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो जाएगी तो बहुत दिक्कत हो जाती है। और मैं दवाइयों से जितना हो सकता है उतना बचाने की कोशिश करती हूँ बच्चों को। तो बस यहाँ पे कढ़ाई में डाल दी थी मैंने, लहसुन का ही तड़का लगाया है। आ, बथुए की सब्ज़ी के लिए और इसमें ढेर सारे आलू डालने हैं। बच्चे आलू के साथ बहुत अच्छे से खा लेते हैं। ये बच्चों के लिए ही बना रही थी, थोड़ा सा बथुआ गर्म भी होता है और अच्छा भी रहता है। नहीं तो अगर मुझे बस खाना रहता है तो बस मैं मिर्ची का तड़का दे के और फिर बथुआ का सब्ज़ी बनाती हूँ। मुझे वैसे ही पसंद आता है। सम, सब्ज़ी जितनी सिंपल हो उतनी ही अच्छी लगती है। और इधर मसूर की दाल उबल, उबाल गई थी ना तो अब इसे तड़का लगाना है। तो आज मैं कढ़ाई में तड़का लगा रही हूँ तो इधर बढ़िया सी दाल मेरी रेडी हो गई है और ये दाल मुझे ख़त्म करनी है। तो अभी दो तीन बार बनाने के लिए बची है तो धीरे धीरे ऐसे बना करके ख़त्म कर देंगे क्योंकि इसका टाइम अब चला गया है। और इधर बथुए की सब्ज़ी मेरी रेडी हो गई थी, बहुत ही बढ़िया सी खिली खिली सी सब्ज़ी बनी थी और बहुत ही खाने में टेस्टी थी और बथुए का कलर भी बरकरार है। और इसके बाद मैं ईशू को लेकर के स्कूल से लेके आई और यहाँ पे सैलून पे चली गई और इसका क्या हेयर कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया था और जब बाल वाल धो तो कुछ ज़्यादा टाइम के लिए गीला रहता है और हेयर ड्राई चलाना पड़ता है। तो ये कटिंग वटिंग करा देंगे आज इसके बाल की तो एक बढ़िया सा फ्रेश सा इसका चेहरा दिखेगा और बहुत अच्छे से कटिंग कराता है, बहुत मज़े से कराता है। और फिर घर आ गई थी तो मेरी लंच थाली रेडी है, आप लोग भी देखिए कैसी लग रही है। तो आज का ब्लॉग यहीं तक, आई होप आप लोग को पसंद आएगा।